Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो आपका SSC CGL का एग्जाम चल रहा है 1 दिसंबर की जितनी भी आपकी शिफ्ट रहेंगी उनके लिए most expected most repeated questions को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। हर एक क्वेश्चन एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन होगा, जिस टाइप के क्वेश्चन जिस पैटर्न पे आपके SSC CGL के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसी टाइप के क्वेश्चंस आज आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। हर एक क्वेश्चन जो रहेगा वो एक टॉपिक रहेगा और उस टॉपिक से रिलेटेड जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं वो भी आपको सेम क्वेश्चन में ही प्रोवाइड कराए जाएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, Makar Vikalu Vilakku festival is celebrated in which state of India. तो मकर विकाल, विला, विलाकू जो महोत्सव है वो भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। आप सबको पता ही है कि SSC CGL के एग्जाम में फेस्टिवल्स हो गए, डांस फॉर्म्स हो गए, बुक्स एंड ऑथर्स हो गए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहते हैं जिनसे ज़्यादातर हर शिफ्ट में आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो इन टॉपिक्स की सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएगी हमारे चैनल पे, HVS Studies 2.0 channel पे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। जिस भी टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो देखनी हो वो आपको इस चैनल पे मिल जाएगी। अब जो आपका ये फेस्टिवल रहेगा मकर विलाकू फेस्टिवल, ये आपका कौन सी स्टेट का है? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। केरला जो स्टेट है वहां का एक फेस्टिवल रहेगा आपका मकर विलाकू फेस्टिवल। अब यहाँ पे जो फेस्टिवल्स हैं उनकी बात करी गई है तो कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स यहाँ पे देख लेते हैं। इनके अलावा बाकी और जो फेस्टिवल्स हैं वो भी हम ऑलरेडी आपको पीछे प्रोवाइड करा चुके हैं, जो हमारी सेपरेट प्लेलिस्ट है आप उसमें बाकी वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो अगर फेस्टिवल्स की बात करी जाए तो आंध्र प्रदेश के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं, तो युगाडी एक फेस्टिवल रहेगा जो कि तेलुगु न्यू ईयर जो होता है वो होता है युगाडी फेस्टिवल। ये आपका आंध्र प्रदेश का हो गया। जहां जहां पे तेलुगु जो लैंग्वेज है वो रहेगी वहां पे इस फेस्टिवल को ऑब्जर्व किया जाता है। फिर आपका डेकन फेस्टिवल हो गया और ब्रह्मोत्सवम हो गया, ये तीनों फेस्टिवल्स आपके आंध्र प्रदेश स्टेट के रहेंगे। फिर अरुणाचल प्रदेश की अगर बात करी जाए तो कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं जैसे कि रेह फेस्टिवल हो गया, बूरी बूट फेस्टिवल हो गया, मोको फेस्टिवल हो गया, ड्री फेस्टिवल हो गया और पोंगटू फेस्टिवल हो गया, लोसर फेस्टिवल हो गया। लोसर और भी कुछ स्टेट्स हैं जहाँ पे ये हमारा जो फेस्टिवल है सेलिब्रेट किया जाता है, जो तिब्बतन लोग रहेंगे उनके द्वारा मेनली इसको परफॉर्म किया जाता है। फिर आपका मुरुंग फेस्टिवल हो गया, सोलंग फेस्टिवल या सोलुंग फेस्टिवल भी इसको बोला जाता है, फिर मोपिन फेस्टिवल, मोनपा फेस्टिवल, ये सब आपके फेस्टिवल्स हो जाते हैं अरुणाचल प्रदेश स्टेट के। अगर आसाम स्टेट की बात करी जाए तो अम्बुबची फेस्टिवल एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है आसाम का। फिर आपका बुगाली या बुगालू बिहू जो फेस्टिवल है वो रहता है, बैशगू फेस्टिवल रहेगा, दिहिंग पटकई फेस्टिवल आपका आसाम से रिलेटेड हो जाता है।
हिमाचल प्रदेश अगर स्टेट की बात करी जाए तो आपका रक्तदुमनी और गोची फेस्टिवल, ये आपका दोनों जो फेस्टिवल्स हैं हिमाचल प्रदेश स्टेट के फेस्टिवल्स हो जाते हैं। मेघालय का मोस्ट इंपॉर्टेंट फेस्टिवल रहता है आपका एक नोंगक्रिम फेस्टिवल, एग्जाम में काफ़ी बार आपका पूछा भी गया है। फिर एक खासिस फेस्टिवल होता है, एक वंगला फेस्टिवल, वंगला फेस्टिवल भी पीछे एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है। सजूबी चिरौबा फेस्टिवल भी आपका मेघालय से ही रहेगा। अगर तेलंगाना स्टेट की बात करी जाए तो बोनालू फेस्टिवल और भतुकम्मा फेस्टिवल और उगाडू फेस्टिवल, उगाडू हमने ऊपर भी कवर करा, आंध्र प्रदेश का रहेगा। जो तेलुगु न्यू ईयर होता है उसको उगाडू फेस्टिवल बोला जाता है। फिर आपका कोथाकोंडा जात्रा फेस्टिवल भी रहेगा तेलंगाना स्टेट का। तमिलनाडु अगर स्टेट की बात करी जाए तो पोंगल फेस्टिवल होता है, थाई पोसम फेस्टिवल हो जाएगा, थाई पूसम या थाई पोसम कोई भी आप बोल सकते हैं। फिर आपका नत्यांजलि फेस्टिवल हो जाएगा और जलीकट्टू फेस्टिवल हो जाएगा। तो तमिलनाडु के चारों ही फेस्टिवल्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम्स में काफ़ी बार आपके चारों ही फेस्टिवल्स रिपीट हो चुके हैं। फिर आपकी राजस्थान स्टेट आती है जिसका गंगौर फेस्टिवल आपको पता होगा, फेमस फेस्टिवल रहता है, बूंदी फेस्टिवल होता है, डेजर्ट फेस्टिवल होता है, एक आपका मत्स्य फेस्टिवल होता है और एक शेखावती फेस्टिवल होता है। ये आपके राजस्थान स्टेट्स के फेस्टिवल हो जाएंगे। फिर जो गोवा स्टेट है जो कि हमारी सबसे छोटी स्टेट है उसके फेस्टिवल्स होते हैं, लधैना फेस्टिवल हो जाएगा, फोंटेनस फेस्टिवल ऑफ आर्ट्स हो जाएगा, फिर आपका सनबर्न फेस्टिवल न्यू ईयर के अराउंड होता है, फिर मोंडो फेस्टिवल आपका हो जाएगा, मांडो फेस्टिवल, घुमोत फेस्टिवल हो जाएगा आपका, फिर चिकल कालो फेस्टिवल हो जाएगा। तो ये सारे आपके फेस्टिवल्स हो जाते हैं गोवा स्टेट से रिलेटेड। इसके अलावा अगर आपको और भी फेस्टिवल्स देखने हो तो इसकी जो टॉपिक वाली सेपरेट वीडियो है HVS Studies 2.0 पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उस चैनल पे इसकी सेपरेट फेस्टिवल की वीडियो देख सकते हैं, पूरा टॉपिक आपका कवर हो जाएगा। अगर आगे शिफ्ट में कोई फेस्टिवल से क्वेश्चन बना तो वो आपको याद होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, who is appointed as the twenty fifth chief election commissioner of India in May 2022। तो मई 2022 में 25वें चीफ इलेक्शन कमिश्नर इंडिया के कौन बने? मई 2022 में भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का Rajiv Kumar. Rajiv Kumar twenty fifth chief election commissioner बने हैं भारत के। इनसे पहले कौन थे? तो इनसे पहले सुशील चंद्र थे। और फर्स्ट अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर पूछे जाए थे तो सुकुमार सेन थे और अरुण गोयल अभी हाल ही में इलेक्शन कमिश्नर बने हैं। चार इलेक्शन कमिश्नर होते हैं और एक होता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर। यहाँ जो टॉपिक हमारा रहा है वो कौन सा टॉपिक रहा है? वो हमारा रहा है न्यू अपॉइंटमेंट का टॉपिक। अभी हाल ही में जितनी भी अपॉइंटमेंट करी गई हैं उससे रिलेटेड आपको जरूर पता होना चाहिए। लास्ट टू मंथ की, अक्टूबर नवंबर की हम बात करेंगे यहाँ पे अपॉइंटमेंट, जो इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हैं उसकी।
तो मेघालय जो स्टेट है वहाँ के नए गवर्नर चुने गए हैं जो कि रहेंगे आपके B D Mishra. Director general किसको चुना गया है? सीआरपीएफ का, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स का, तो वो है एस एल थाउसेन, जिनका पूरा नाम है सुजय लाल थाउसेन। फिर होल टाइम मेंबर किसको चुना गया है? सेबी का, securities and exchange board of India का, तो वो आनंद नारायण गोपाल कृष्णन को चुना गया है। प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर किसको चुना गया है? United Kingdom, British British country का, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऋषि सुनक। इंडियन ओरिजिन के रहेंगे, इसलिए काफ़ी ज़्यादा चर्चित भी रहे थे। फिर चेयरमैन किसको चुना गया है? आईसीसी का, तो ग्रेग बार्कली जो थे ये आपके अभी तक चेयरमैन थे आईसीसी के, लेकिन इनका जो टाइम पीरियड है वो दो साल के लिए और एक्सटेंड कर दिया गया है। फिर अगला क्वेश्चन हमारा fiftieth chief justice of India, तो पचासवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन चुने गए? तो वो आपका आंसर हो जाएगा D Y Chandrachud. D Y Chandrachud जो है इनको नया चीफ जस्टिस चुना गया है इंडिया का। अब आप कहेंगे यू यू ललित तो अभी हाल ही में चुने गए थे दो तीन महीने पहले, तो यू यू ललित जो है उन्होंने रिकमेंड किया है डी वाई चंद्रचूड़ को, और ये जो है पचासवें चीफ जस्टिस बन गए हैं इंडिया के। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जस्टिस यू यू ललित जो है उन्होंने कितना टाइम सर्व किया है इंडिया के चीफ जस्टिस के रूप में, तो 82 डेज के लिए उन्होंने सर्व किया है, करीब करीब ढाई महीने के लिए उन्होंने जो पद है वो संभाला है। उसके बाद अब नवंबर में 9 नवंबर को जो पद संभाला गया है चीफ जस्टिस का वो डी वाई चंद्रचूड़ के द्वारा संभाल लिया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बन जाता है। फिर आपका एफ I H के प्रेसिडेंट कौन चुने गए? तो तायब इकराम चुने गए हैं एफ I H के प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट किसको चुना गया है? फिक्की का। फिक्की के प्रेसिडेंट रहेंगे आपके सुब्रकांत पांडा। फिर आपका रेवेन्यू सेक्रेटरी, नए रेवेन्यू सेक्रेटरी चुने गए हैं इंडिया के, वो हैं आपके संजय मल्होत्रा। कांग्रेस जो आपकी एक पार्टी रहेगी इंडिया की सबसे बड़ी पार्टी रहती है, प्रेसिडेंट कौन रहा है कांग्रेस का? तो वो मल्लिक अर्जुन खारगे को प्रेसिडेंट चुना गया है कांग्रेस जो पार्टी है उसका। फिर comptroller general of accounts, accounts के कॉम्ट्रोलर जनरल कौन है? तो वो भारती दास को चुना गया है। चेयरमैन किसको चुना गया है नया गेल का? तो वो संदीप कुमार गुप्ता को चुना गया है। डायरेक्टर जनरल किसको चुना गया है? आईटीबीपी का, इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस का, तो अनीश दयाल सिंह रहेंगे। अनीश दयाल सिंह जो है इनको ITBP Indo Tibetan border police, ये कब स्टैब्लिश हुई थी? 1962 में जो वॉर हुआ था इंडिया चाइना का, उसके बाद आईटीबीपी 1962 में ही आपकी स्टैब्लिश हुई थी। तो ये अनीश दयाल सिंह आपके नए आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल चुने गए हैं, आपको जरूर ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि करंट अफेयर जो रहेगा आपका जनवरी से लेके अक्टूबर 2022 का, उसके लिए एक सेपरेट ई बुक को हमारे द्वारा लॉन्च किया गया है। लास्ट टेन मंथ के जितने भी करंट अफेयर्स हैं वो आपको इस ई बुक में मिल जाएंगे। ये ई बुक सिर्फ आपको सेवेंटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है और इस ई बुक में 2600 प्लस करंट अफेयर के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और जितने भी करंट अफेयर आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके जनवरी से अक्टूबर के बीच में, वो आपको 100% इस ई बुक में मिल जाएंगे। हर मंथ की सेपरेट करंट अफेयर आपको इसमें मिल रहा है। जनवरी का अलग रहेगा, फेब का अलग रहेगा, मार्च का अलग रहेगा, अक्टूबर तक का हर मंथ का आपको सेपरेट करंट अफेयर इस ई बुक में प्रोवाइड कराया जा रहा है।
ये ई बुक आपको अवेलेबल कराई गई है बाइलिंगुअल लैंग्वेज में, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे इस ई बुक में। अगर आप इंटरेस्टेड हो इसको, इस ई बुक को बाय करने के लिए तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। अगर आपको फाइल डाउनलोड करने में कुछ इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, What is the chemical formula of zinc sulphate? Zinc sulphate का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो ये आपसे पूछा जा रहा है कि जिंक सल्फेट का रासायनिक जो सूत्र है वो क्या है। तो हमारा आंसर हो जाएगा Z N S O four dot seven H two O. ये आपका केमिकल फॉर्मूला हो जाएगा जिंक सल्फेट का। जिंक सल्फेट का कॉमन नेम क्या होता है? तो व्हाइट विट्रॉल जो होता है वो कॉमन नेम हो जाएगा, मतलब व्हाइट विट्रॉल का फॉर्मूला हो जाता है Z N S O four dot seven H two O और व्हाइट विट्रॉल का केमिकल नेम हो जाता है जिंक सल्फेट। अब ये जो टॉपिक रहता है आपका chemical formula and chemical names, ये भी अपने आप में एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट जो हमारे वर्ड्स रहेंगे, जो हमारे एलिमेंट्स रहेंगे, उनकी बात करेंगे, उनके केमिकल फार्मूला और केमिकल नेम की बात करते हैं। तो सिनाबर जो है, जिसको कि, जिसका कि वर्मिलियन भी बोला जाता है, तो इसका जो केमिकल फार्मूला है वो रहता है एच जी एस, जिसको कि हम मर्क्यूरिक सल्फेट के नाम से भी जानते हैं। टी एन टी की अगर बात करी जाए तो इसका केमिकल फार्मूला है C six H two N O two thrice C H three, जिसको कि हम ट्राई नाइट्रो टोल्यून के नाम से भी जानते हैं। टेबल सॉल्ट जो होता है या फिर कॉमन सॉल्ट जो होता है, नमक जो होता है, उसका फॉर्मूला आप सबको पता ही है, एन ए सी एल होता है, जिसको कि हम सोडियम क्लोराइड भी बोलते हैं। अगर मरकरी की बात करी जाए तो मरकरी का फॉर्मूला होता है एच जी, मरकरी का सिंबल होता है एच जी, और इसको, इसका जो नेम है, केमिकल नेम है, वो क्विक सिल्वर भी इसको बोला जाता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड आप सबको पता ही है, एच सी एल जो इसका फॉर्मूला होता है, और इसको म्यूरेटिक एसिड के नाम से भी जाना जाता है। फिर आपका मिल्क ऑफ मैग्नीशिया आता है, एम जी ओ एच का ट्वाइस जो होता है ये आपका फॉर्मूला होता है, और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड इसका फॉर्मूला हो जाता है। सिलेक्ट लाइम की अगर बात करी जाए तो C A O H two chemical formula होता है सिलेक्ट लाइम का, और इसका केमिकल नेम होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अगर क्विक लाइम या फिर बर्न्ट लाइम की बात करी जाए तो सी ए ओ केमिकल फॉर्मूला होता है क्विक लाइम का, और कैल्शियम ऑक्साइड यहाँ का इसका केमिकल नेम हो जाता है। जो ग्रीन विट्रॉल होता है इसका फॉर्मूला होता है F E S O four dot seven H two O, जिसको कि हम फेरस सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट के नाम से भी जानते हैं। फिर सी एफ सी ट्वेल्व या फिर फ्रियॉन ट्वेल्व की अगर बात करी जाए तो इसका केमिकल फॉर्मूला होता है C C L two F two, जिसको कि हम डाइक्लोरो, डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमिथेन के नाम से भी जानते हैं। फिर आपका ग्लोबर सॉल्ट आता है जिसका फॉर्मूला होता है N A two S O four dot ten H two O, जिसको कि हम सोडियम सल्फेट डेकाहाइड्रेट भी बोलेंगे। तो ये आपको याद रखना है। इसकी एक सेपरेट वीडियो जिसमें करीब करीब 50 से 60 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, HVS Studies 2.0 channel है हमारा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आप उसको देख सकते हैं। सारे जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट केमिकल फॉर्मूलाज हैं 40-50 के करीब रहेंगे, उनको पूरी तरीके से कवर किया गया है आपकी सेपरेट वीडियो में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, In which of the following Indian state will you find the Buxa fort? तो निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में आपको बक्सा, जो बक्सा फोर्ट है, जो किला है, वो मिलेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में आपको पता ही है बक्सा टाइगर रिजर्व भी है और बक्सा फोर्ट भी आपका कहाँ पे है, वेस्ट बंगाल स्टेट में ही आपका लोकेटेड हो जाएगा। तो यहाँ पे कुछ फेमस साइट्स जो हैं उनकी बात करी जा रही है, तो उससे रिलेटेड बात करते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपके एग्जाम्स में पूछी जाती हैं, लोकेशन जो पूछी जाती हैं। तो शेरशाह सूरी टॉम्ब अगर आपसे पूछा जाए वो कहाँ पे है, तो सासाराम बिहार में लोकेटेड आपका शेरशाह सूरी टॉम्ब। हुमायूं टॉम्ब है आपका दिल्ली में लोकेटेड। बीबी का मकबरा अगर आपसे पूछा जाए तो औरंगाबाद महाराष्ट्र में आपका बीबी का मकबरा लोकेटेड रहेगा। फिर आपका कन्हेरी फोर्ट आता है, ये मुंबई महाराष्ट्र में लोकेटेड है। जगन्नाथ टेम्पल या जगन्नाथपुरी टेम्पल के नाम से भी इसको जाना जाता है, तो पुरी एक जगह रहेगी आपकी उड़ीसा में। फिर आपका अदाई दिन का झोपड़ा अगर पूछा जाए तो ये अजमेर राजस्थान में लोकेटेड है और अजमेर शरीफ भी आपकी अजमेर राजस्थान में ही लोकेटेड है। फिर आपका भरतपुर फोर्ट अगर आपसे पूछा जाए तो भरतपुर जगह है आपकी राजस्थान में, वहां पे आपका भरतपुर फोर्ट लोकेटेड है। नाहरगढ़ फोर्ट जयपुर राजस्थान में लोकेटेड रहेगा आपका। विजया स्तंभ आपका चित्तौड़गढ़ राजस्थान में लोकेटेड रहेगा। अगर आपसे फतेहपुर सीकरी पूछा जाए तो आगरा उत्तर प्रदेश में आपका फतेहपुर सीकरी लोकेटेड है। और अगर शांति निकेतन पूछा जाए तो ये वेस्ट बंगाल में आपका लोकेटेड हो जाएगा। ये रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा, शांति निकेतन आप सबको पता ही है, रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था और स्वामी विवेकानंद ने स्टैब्लिश किया था बेलूर मठ को, जो कि आपका कोलकाता वेस्ट बंगाल में लोकेटेड रहेगा। कुछ फेमस साइट्स की यहाँ पे बात करी गई है, इसकी भी एक सेपरेट वीडियो है जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट और भी चीज़ें जो होती हैं उनको पूरी तरीके से कवर किया गया है, तो आप उसको भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, organisation of agriculture and animal husbandry comes under which article? तो कृषि और पशुपालन का संगठन किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आर्टिकल 48। तो आर्टिकल 48 में बताया गया है organisation of agriculture and animal husbandry के बारे में। यहाँ पे जो हमारा क्वेश्चन हो जाएगा वो आर्टिकल से रिलेटेड हो जाता है, तो कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स की यहाँ पे बात करेंगे और जो फंडामेंटल हमारी राइट्स हैं उस वो जो आर्टिकल्स हैं वो हम ऑलरेडी पीछे एक सेपरेट क्वेश्चन में कवर कर चुके हैं, इसलिए उसके बाद के जो आर्टिकल्स हैं उनसे हम बात करेंगे। तो आर्टिकल 47 में बताया गया आपका duty of the state to raise the level of nutrition and standard of living and to improve public health. तो पब्लिक हेल्थ से रिलेटेड आपका आर्टिकल 47 हो जाता है। फिर आर्टिकल 49 में बताया गया है protection of monument place object of natural importance. तो मॉन्यूमेंट प्लेस और ऑब्जेक्ट उनको बचाने की जो एक प्रोटेक्शन करने के बारे में बताया गया है आर्टिकल 49 में। आर्टिकल 50 होता है आपका separation of judiciary from the executive. Executive से जुडिशरी को अलग करने का जो बात बताई गई है वो आर्टिकल 50 में है। आर्टिकल 51 में बताया गया है promotion of international peace and security. Article 51 A important रहता है, फंडामेंटल ड्यूटीज से रिलेटेड आपका हो जाता है। आर्टिकल 63 में बताया गया है the vice president of India, vice president of India का जो पद है वो आर्टिकल 63 में आता है। आर्टिकल 64 में बताया गया है कि वाइस प्रेसिडेंट जो होते हैं ये एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं काउंसिल ऑफ स्टेट के या फिर राज्यसभा के। राज्यसभा जो होता है उसके वाइस प्रेसिडेंट जो होते हैं वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं। आर्टिकल 66 में वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन के बारे में बताया गया है। आर्टिकल 76 में अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में आपका बताया गया है। फिर आपका आर्टिकल 79 में बताया गया है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्लियामेंट के बारे में। आर्टिकल 80 में बताया गया है कंपोजिशन ऑफ राज्यसभा के बारे में। आर्टिकल 81 में बताया गया है कंपोजिशन ऑफ लोकसभा के बारे में। और आर्टिकल 83 में जो ड्यूरेशन है हाउस ऑफ पार्लियामेंट, पार्लियामेंट का जो हाउस है उसका जो ड्यूरेशन होता है, टाइम पीरियड होता है, उसके बारे में आर्टिकल 83 में आपका बताया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, the Ramon Magsaysay award was established in which year? तो रमन मग्सेसे पुरस्कार किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 1957। 1957 में आपका रमन मग्सेसे अवार्ड जो है उसको स्टैब्लिश किया गया था और जो पहला अवार्ड दिया गया था वो एक साल बाद 1958 में आपका दिया गया था। अब यहाँ पे जो अवार्ड्स हैं उनके एस्टेब्लिशमेंट की बात की गई है, तो कुछ इंपॉर्टेंट जो अवार्ड्स रहते हैं उनके एस्टेब्लिशमेंट और लेटेस्ट विनर्स की हम बात करेंगे। तो भारत रत्न कब स्टैब्लिश हुआ था? 1954 में भारत रत्न को स्टैब्लिश किया गया था। परमवीर चक्र को 1950 में स्टैब्लिश किया गया। 2022 में टोटल 21 लोगों को, 21 पर्सन्स को ये अवार्ड दिया गया है, जिसमें कि शामिल हैं सोमनाथ शर्मा, शैतन सिंह, निर्मलजीत सिंह सेखोन, आर परमेश्वरम और विक्रम बत्रा। इनके अलावा और भी टोटल 21 पर्सन्स हैं जिनको अवार्ड ये दिया गया है। शौर्य चक्र 1954 52 में स्टैब्लिश हुआ था। 2022 में टोटल 14 रेसिपेंट्स रहेंगे, 14 लोगों को ये अवार्ड दिया गया है। व्यास सम्मान 1991 में स्टैब्लिश हुआ था। 2021 में असगर वजाहत को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया और ये अवार्ड के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा प्रेजेंट किया जाता है। सरस्वती सम्मान 1991 में ही स्टैब्लिश हुआ था, तो व्यास सम्मान भी और सरस्वती सम्मान भी दोनों आपके 1991 में स्टैब्लिश हुए हैं। 2021 में रामदर्श मिश्रा को यह अवार्ड दिया गया और दोनों ही अवार्ड के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा ही प्रेजेंट किए जाते हैं। फिर आपका ज्ञानपीठ अवार्ड आता है। ज्ञानपीठ जो अवार्ड है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। 1961 में इसको स्टैब्लिश किया गया था और उसके चार साल बाद 1965 में ये पहला अवार्ड दिया गया जी शंकर कुरुप को। अगर फिफ्टी सेवेंथ अवार्ड की बात करी जाए जो कि 2022 में दिया गया है, वो दिया गया है दामोदर मोजो को। फिर दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो आपका दिया गया 1969 में, वो स्टैब्लिश हुआ था दादा साहेब फाल्के अवार्ड और सिक्सटी सेवेंथवा दिया गया है 2019 का रजनीकांत को। और ज्ञानपीठ अवार्ड में ये जो पर्सन जिसको लास्ट अवार्ड दिया गया है या फिर इनसे पहले दिया गया था, उनको कौन सी लैंग्वेज में दिया गया है वो भी आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में पूछा गया था अभी लेटेस्ट।
द्रोणाचार्य अवार्ड 1985 में स्टैब्लिश हुआ था, 2021 में टोटल 10 लोगों को ये अवार्ड दिया गया। ध्यानचंद अवार्ड को 2002 में स्टैब्लिश किया गया था। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, जिसका नाम बदलकर अब ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया है, ये आपका 1991 में स्टैब्लिश हुआ था और टोटल 12 लोग, 12 पर्सन्स को ये अवार्ड हाल ही में दिया गया है 2021 का, जिसकी एक सेपरेट वीडियो भी आपको चैनल पे मिल जाएगी। फिर आपका इंटरनेशनल गांधी पीस प्राइज 1995 में स्टैब्लिश हुआ था। 2020 में शेख मुजीबुर रहमान को इससे सम्मानित किया गया था। साहित्य अकेडमी अवार्ड को इस्टेब्लिश किया गया था आपका 1954 में। तो ये इंपॉर्टेंट आपके कुछ अवार्ड्स थे। बाकी अवार्ड्स इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर आपको एक सेपरेट वीडियो मिल जाएगी और अवार्ड्स के लेटेस्ट विनर की भी आपको एक सेपरेट वीडियो मिल जाएगी। दोनों टॉपिक्स की अलग-अलग सेपरेट वीडियो है। हमारा दूसरा चैनल जो है HVS Studies 2.0, उस पर आप जाके जो सेपरेट वीडियोज़ है उनको देख सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके से डेली एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की वीडियोस आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। साथ ही साथ हर शिफ्ट की एनालिसिस आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। तो आपको एनालिसिस भी प्रोवाइड कराई जा रही है, किस टाइप के क्वेश्चन बन रहे हैं और किस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, तो उसके बेसिस पे आपको तैयारी कराई जा रही है। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। एग्जाम के लिए आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो भी रहेंगे उनको हम कवर कराते हुए चलेंगे। साथ ही साथ जो हमारी ई बुक्स हैं आप उनको ज़रूर बाय कर लें। ई बुक्स से आपको डायरेक्ट एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। धन्यवाद दोस्तों।